AgustaWestland डील में इटली कोर्ट के फैसले के बाद देश की सियासत गर्मा गई है। राज्यसभा में इस मुद्दे को लेकर जोरदार हंगामा हुआ और Sonia Gandhi का नाम लेने पर कांग्रेस सदस्य वेल में उतर आए। इस मुद्दे पर सरकार और विपक्ष के बीच तीखी बहस भी हुई।
वी वी I P helicopter घोटाले में लगातार नए तथ्य सामने आ रहे हैं और अब इस मसले में प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi का नाम भी उछला है। जिस घोटाले को हथियार बनाकर बी जे पी कांग्रेस को घेरने की तैयारी कर रही थी, वहीं कांग्रेस ने इस मुद्दे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi पर ही गंभीर आरोप लगा डाले। राज्यसभा में इस मुद्दे पर जोरदार हंगामा हुआ। हेलीकॉप्टर घोटाले पर हुई महाभारत के बीच कांग्रेस सांसद गुलाम नबी आजाद ने एक रिपोर्ट का हवाला देकर पी एम Modi से पूछा कि उनके और इटली के पी एम के बीच क्या डील हुई है। उन्होंने सवाल किए कि जिस अगस्ता वेस्टलैंड कंपनी को कांग्रेस ने ब्लैकलिस्ट कर दिया था, वो कंपनी मेक इन इंडिया की लिस्ट में कैसी आई। दरअसल डील के बिचौलिए मिशेल क्रिश्चियन ने अंग्रेजी अखबार हिंदू को एक इंटरव्यू दिया था, जिसमें मिशेल ने दावा किया था कि पी एम Modi ने इटली के पी एम से कहा है कि वो गांधी परिवार की जानकारी दे तो मछुआरों की हत्या के आरोपी इटली के नौ सैनिकों को छोड़ देंगे। इस पर वित्त मंत्री अरुण जेटली ने किसी भी प्रकार की डील से साफ इनकार करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री Modi कभी इटली के प्रधानमंत्री से मिले ही नहीं।
The report in the newspaper cited by the Honorable Leader of Opposition with regard to the alleged meeting of the Indian Prime Minister and the Italian Prime Minister and the deal struck is false and untrue in its entirety. No such meeting, no such meeting at all has been held. And therefore, that report which was intended to provide to my friends a possible basis of their defense doesn't exist.
Jaitley के बयान के बाद बी जे पी सांसद सुब्रमण्यम स्वामी ने अपनी बात रखते हुए जैसे ही Sonia Gandhi का नाम लिया, कांग्रेस के सदस्य उत्तेजित हो गए और नारेबाजी करते हुए वेल में उतर आए। हंगामे के चलते उपसभापति को सदन की कार्यवाही स्थगित करनी पड़ी। इस बीच Sonia Gandhi ने खुद पर लगे सभी आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया है। इतना ही नहीं, सोनिया ने सरकार से सवाल किया है कि इस मुद्दे पर पिछले दो सालों के दौरान सरकार ने क्या किया। साथ ही उन्होंने इस मामले पर निष्पक्ष जांच कराने की मांग की है।
बात निकली है तो दूर तलक जाएगी, ऐसा ही कुछ भाजपा नेता रविशंकर प्रसाद ने कहा था। लेकिन अब यही बात केंद्र सरकार तक पहुंच गई और उल्टे कांग्रेस Modi पर हमलावर हो गई है।